हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल ऑनलाइन एजुकेशन में। I am assistant professor Praveen Thakur. आज जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ वो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा जो बीएड एंट्रेंस टेस्ट 2022 में कंडक्ट किया जा रहा है, इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के बीच प्रस्तुत कर रहा हूँ। और साथ में ही अगर आप जो है 2016 से 2019 तक के अगर आपको Solved Paper चाहिए जो HPU ने आज तक बीएड एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाए हैं 2016, 17, 18, 19, 20 और 21 में जो टेस्ट कंडक्ट करवाए गए हैं उनके Solved Paper आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। और वो Solved Paper जो है आप वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। Solved Paper 2016, 17, 17, 18, 19, 20 वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर आप जो है सारे Solved Paper देख सकते हैं। तो 2022 में जो एंट्रेंस टेस्ट हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी द्वारा कंडक्ट किया जाएगा, इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे कि बीएड जो दो साल का जो रेगुलर बीएड कोर्स है, सेशन 2022-23 का शेड्यूल क्या है, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। और साथ ही कौन से लोग जो है एलिजिबल है बीएड, कौन से लोग कर सकते हैं, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एंट्रेंस का शेड्यूल क्या रहता है, एंट्रेंस टेस्ट में जो है कौन-कौन एरिया से प्रश्न आते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और सबसे बड़ी बात फ़ीस, कौन से कॉलेज में कितनी कितनी फ़ीस लगती है, गवर्नमेंट सीट्स पे कितनी सीट लगती है, कितनी फ़ीस लगती है, और जो प्राइवेट कॉलेजेस है जिनको एचपी यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन मिली है वहाँ पर फ़ीस का क्या पैटर्न रहता है, मैनेजमेंट कोटे में क्या फ़ीस रहती है, इन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। और कौन-कौन कॉलेजेस से आप बीएड कर सकते हैं हिमाचल में, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो जो 2022-23 का सेशन है, आप हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जो है W W admission dot H P U dot Shimla dot in या W W H P university dot A C dot in पर जाकर आप लोग जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन आप जो है सेशन 2022-23 के लिए जो है आप अपना आवेदन जो है जमा कर सकते हैं 8 तारीख के बाद। और जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स रहेंगे उनके लिए फ़ीस जो है ग्यारह सौ रुपये हैं, और बाकी जो कैटेगरी है शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और अदर जो सब सब कैटेगरीज है, चाहे वो बीपीएल है, आईआरडीपी, इनके लिए जो है फ़ीस 550 रुपये जो है एंट्रेंस टेस्ट के लिए रखी गई है। तो जो इम्पोर्टेंट डेट्स है 2022 की, आप कब जो है ऑनलाइन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन आप लोग कर सकते हैं, तो आप ऑनलाइन जो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर या H P U examination dot online admission पर जाकर आप 8/4/2022 से 6/5, मतलब 8 अप्रैल 2022 से 6 मई 2022 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
जो लोग जो है बीएड करना चाहते हैं, चाहे वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन से हो, चाहे वो जो है GCTE government college of teacher education Dharamshala से हो, ये दो जो है GCTE government college of teacher education Dharamshala और department of political department of education ये HPU जो है दो जो है ये दो मात्र ऐसे संस्थान हैं जो गवर्नमेंट के द्वारा जो है चलाए जा रहे बीएड के लिए जो है संस्थान है। बाकी जो है प्राइवेट कॉलेजेस है जिनको हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने मान्यता दी है। तो आप छः पाँच दो हज़ार उन्नीस तक आप जो है छः पाँच दो हज़ार बाईस तक सॉरी आप आवेदन कर सकते हैं। और अगर किसी विद्यार्थी ने जो आवेदन किया था और जब वो जो है एप्लीकेशन जो है सबमिट कर रहा था, उसने एप्लीकेशन में हो सकता है अपना नाम, पिताजी का नाम गलत किया हो या कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी थी जो उसको सही देनी चाहिए थी, लेकिन गलती के कारण या डॉक्यूमेंट के अभाव के कारण उसने जल्दी जल्दी में फॉर्म फिल कर दिया। तो इस प्रकार के एरर्स जो है, इस प्रकार की गलतियों को जो है ठीक करने के लिए जो है कैंडिडेट जो है अपने एप्लीकेशन में अगर कोई उससे कोई गलती हो जाती है, जब वो जो है इस जो है निश्चित अवधि में आठ चार दो हज़ार बाईस से छः पाँच दो हज़ार बाईस तक अपना ऑनलाइन आवेदन जो है कर रहा था बीएड बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए, तो वह सात पाँच दो हज़ार बाईस से नौ पाँच दो हज़ार बाईस में को जो है इन दो दिनों के अंदर वो जो है अपने एप्लीकेशन को जो है वह दुरुस्त कर सकता है अगर उसने एप्लीकेशन फिल करते हुए कुछ गलतियाँ कर दी गई हैं। तो यहाँ पर जो टेंटेटिव डेट रखी गई है जो है सत्रह पाँच रखी गई है। एडमिट कार्ड जो है आपको जनरेट हो जाएंगे जिन्होंने जो है पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है ऑनलाइन एप्लीकेशन के बाद जो है अगर उन्होंने फ़ीस जो है जमा कर दी है और तो उनके एडमिट कार्ड जो है सत्रह पाँच को जनरेट हो जाएंगे। और जो डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट जो रखा गया है वो है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस को ये टेस्ट रखा गया है। डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट जो है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस को होगा। और जो टेंटेटिव डेट ऑफ डिक्लेरेशन है वो जो है सात छः दो हज़ार बाईस को, और टेंटेटिव डेट ऑफ इश्यूज जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो जो है पंद्रह छः दो हज़ार बाईस रखी गई है। तो डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट जो है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस जो है शुक्रवार को हिमाचल के जो है विभिन्न सेंटर्स में, हिमाचल के विभिन्न जिलों के विभिन्न सेंटर में बीएड का एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। और ये मैं आपको बता दूं, बीएड का एंट्रेंस टेस्ट सभी विद्यार्थियों के लिए कंपलसरी है। अगर कोई विद्यार्थी अपने घर के पास जो है, घर के पास के प्राइवेट कॉलेज कॉलेज से भी करना चाहे चाहे तो उसके लिए भी बीएड का एंट्रेंस टेस्ट ज़रूरी है और उसमें भी जो है उसको जो है तय मेरिट में आना ज़रूरी है।
तो ये थी 2022 की डेट्स, काउंसलिंग का शेड्यूल क्या रहेगा और जो जो है इस एंट्रेंस टेस्ट का जो है टाइम टेबल, जो शेड्यूल है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वेश्चन बुकलेट्स जो है तीन घंटे का पेपर होगा। टेस्ट कमेंसमेंट 11 से जो है एक बजे तक रहेगा और जो है ये कुछ एक इन्फॉर्मेशंस आप लोगों को प्रदान की गई है। तो चलिए अब बात करते हैं कि बीएड जो है हिमाचल प्रदेश, अगर आप यूनिवर्सिटी से हिमाचल में जो है दो, एक तो HPU से जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन है, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में आप कर सकते हैं। Himachal Pradesh HPU department of education में कुल जो है सौ सीट्स है, जो सारी की सारी सब्सिडाइज सीट्स है। यहाँ पर जो है सौ सीट्स है, सौ सीट्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, सौ सीट्स में से जो पंद्रह सीट्स है, पंद्रह सीट्स में जो है दस सीट्स जो है कॉमर्स के लिए हैं और पाँच सीट्स जो है आर्ट्स के लिए रखी गई हैं और इसके अलावा जो है पचास सीट्स जो है नॉन मेडिकल के लिए रखी गई है और पच्चीस सीट जो है मेडिकल के लिए रखी गई है। तो कुल सीट्स हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में जो है हंड्रेड है। ये मेरिट बेस के आधार पर भरी जाती है। जब आपका एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट आप करते हैं, अगर आप उसमें मेरिट में आते हैं तो आप अपनी पहली प्रेफरेंस जो है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के लिए दे सकते हैं। लेकिन यदि किसी विद्यार्थी को लगता है कि वो अपने घर के कॉलेज के नज़दीक ही करना चाहता है प्राइवेट कॉलेज से, तो डिफरेंस सिर्फ इतना होगा कि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में जो उसका दो साल का जो बीएड है, अगर वो बीएड जो है साठ हज़ार में होगी, वहीं वो बीएड अगर वह उसी जो है मेरिट में आकर जो है अपने घर के कॉलेज के पास करता है तो वही बीएड जो है उसकी एक लाख जो है दस हज़ार के आसपास होगी, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में जो फीस स्ट्रक्चर है वो गवर्नमेंट की फीस स्ट्रक्चर से उसके लिए अलग होगा। तो ये ये तो हुआ एक पहली बात डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन HPU दूसरी जो है ढाई सौ सीट्स के आसपास, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, ढाई सौ सीट्स के आसपास जो है GCTE Dharamshala, government college of teacher education Dharamshala में जो है कम से कम ढाई सौ सीट्स प्रदान की गई है, जिसमें आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स सब के लिए ही सीट्स है। तो ये सीट्स सबसे पहले जो बच्चे मेरिट्स में आते हैं वो अपनी पहली प्रेफरेंस जो है department of education Himachal Pradesh university या धर्मशाला के लिए दे सकते हैं और दूसरी प्रेफरेंस जो है अपनी GCTE धर्मशाला को दे सकते हैं। ये दो जो है मात्र ऐसे संस्थान है जहाँ पर जो फीस है, जो फीस का पैटर्न है वो सबसे कम रहता है पूरे हिमाचल में, क्योंकि ये जो है गवर्नमेंट जो है के द्वारा चलाए जा रहे हैं। इसके अलावा विभिन्न विभिन्न ज़िलों में, विभिन्न विभिन्न डिस्ट्रिक्ट में जो है कॉलेज है जिनकी सूची मैं आपको बताऊंगा। हिमाचल के बारह ज़िलों में जो है बारह डिस्ट्रिक्ट में विभिन्न विभिन्न जो है एफिलेटेड कॉलेज है, बीएड के कॉलेज है, जहाँ पर आप जो है अगर आप जो है मेरिट में भी आए लेकिन अगर आप किसी कॉलेज में जाना ही चाहते हैं तो आप जो है जब काउंसलिंग शेड्यूल्स आता है तो आप अपनी प्रेफरेंसेस, जब आप काउंसलिंग के लिए आवेदन करते हैं तो आप अपनी प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग जो है एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर प्रेफरेंसेस दे सकते हैं और आपके मार्क्स के आधार पर ही आपको जो है सीटें प्रदान की जाएगी। तो जो ड्यूरेशन टाइम है, कितने टाइम का है, तो बीएड जो प्रोग्राम है ये रेगुलर मोड में ही होता है, प्राइवेट मोड में बीएड नहीं होती है। और इसका जो मैक्सिमम पीरियड है वो दो साल का है और दो साल में जो है चार सेमेस्टर होते हैं, अर्थात हर एक छः महीने के बाद आपके एग्ज़ाम्स होते हैं जिसमें टीचिंग्स जो है आपकी टीपी भी होती है, टीचिंग प्रैक्टिस भी होती है, सब कुछ। और हंड्रेड वर्किंग डेज़ जो है ईच सेमेस्टर में जो है ये वो होते हैं। तो कुल जो है ये दो साल का कोर्स है और ये रेगुलर मोड में ही होता है, ये प्राइवेट मोड में नहीं होता है। इसके अलावा जो एकेडमिक कैलेंडर है और एलिजिबिलिटी क्या क्या है, एलिजिबिलिटी अगर कोई विद्यार्थी जो है अगर वो बीएड करना चाहता है तो उसके लिए योग्यता क्या है और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या क्या होनी चाहिए। तो जो भी लोग जो है बीएड में एडमिशन लेने की इच्छुक है, दो साल की बीएड में जो है एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में अगर वो एडमिशन लेने की इच्छुक है, चाहे वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी हो, government college of teacher education Dharamshala हो, या इसके अलावा प्राइवेट जो सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेज है जिनको हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है मान्यता दी गई है, जो एफिलिएटेड कॉलेज हैं इसकी, उनको ये क्राइटेरिया, जो विद्यार्थी जो है एडमिशन लेना चाहते हैं उनको ये क्राइटेरिया, पहला क्राइटेरिया है कि एटलीस्ट जो है फाइव पॉइंट ज़ीरो वन जो है सी जी पी ए होना चाहिए, क्योंकि वर्तमान समय में जो है सी जी पी ए है तो फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स एटलीस्ट होने ज़रूरी है बैचलर डिग्री में, चाहे वो आपकी जो है मेडिकल, नॉन मेडिकल, चाहे कॉमर्स हो, चाहे आप मास्टर डिग्री हो, सोशल साइंस में कर रहे हो आप, ह्यूमैनिटी में कर रहे हो, कॉमर्स में कर रहे हो, तो आपको जो है एटलीस्ट जो है फिफ्टी फाइव परसेंट जो है मार्क्स आपके पास होने बहुत ज़रूरी है। तो ये एक क्राइटेरिया सेट किया गया है और एटलीस्ट फोर्टी फाइव परसेंट जो सी जी पी ए है और letter grade in case of जो है एस सी जो है ओ बी सी और दूसरे जो फिज़िकली जो हैंडीकैप्ड है उनके लिए ये रखा गया है। तो ये क्राइटेरिया है पचपन परसेंट यदि आप जो है जनरल कैटेगरी से हैं, और इसके अलावा फोर्टी फाइव परसेंट जो है सी जी पी ए जो है अदर कैटेगरीज के लिए रखा गया है। इसके अलावा जो कैंडिडेट जो है B A, B S C, B com final year में वर्तमान समय में हैं, ठीक है, अगर वो बीएड करना चाहते हैं, क्योंकि अभी उनके एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो वो भी बीएड कर सकते हैं, वो एंट्रेंस में अपीयर हो सकते हैं। उनका जो रिज़ल्ट जब आएगा तो उसके बाद जो है जो है शेड्यूल सारा तय होता है और रिज़ल्ट के बाद ही उनका सिलेक्शन होगा, अगर वो एंट्रेंस टेस्ट में अच्छे नंबर लेकर आते हैं और क्वालिफाइंग एग्ज़ामिनेशन जो है इसके लिए बीए हैं। तो फाइनल ईयर में अगर आप है किसी भी स्ट्रीम में बीए, बीएससी, बीकॉम, तो आप लोग भी इक्वली जो है आवेदन कर सकते हैं बीएड के लिए। इसके अलावा जो है अन्य जो एलिजिबिलिटीज़ है, अब चलिए अब समझते हैं कि आप किस प्रकार जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है जब आप फिल करेंगे एचपी यूनिवर्सिटी की साइट पे, जो साइट से ये दी गई है W W dot admissions dot H P U Shimla dot in. तो यहाँ से आप जो है प्रोस्पेक्टस को भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें भी सारा कुछ बताया है। तो जब भी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर रहे हो तो आपने जो है ध्यान देना है, आपको केयरफुल रहना है, इसको अंडरस्टैंड करना है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को, और जो फ़ी डिटेल्स है तो वो जो है जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो ई डब्ल्यू एस है, ओ बी एस है, अदर रिस्पेक्टिव कैटेगरीज, उनको ग्यारह सौ रुपये फ़ीस है। और जो दूसरे schedule caste, schedule tribe, B P L, I R D P, इनको जो है पाँच सौ पचास रुपये फ़ीस रखी गई है। तो आपको जो है बारह पाँच दो हज़ार बाईस तक जो है आपको ये सारी प्रोसेस पूरी करनी है ऑनलाइन आवेदन की। उसके बाद जो फ़ीस का जो, जो पोर्टल है उसको जो है बंद किया जाएगा। अगर आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं तो उसके पहले आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं बीएड एंट्रेंस टेस्ट के लिए तो आपके पास क्या-क्या चीज़ें होना आवश्यक है, ये आपको जो है ध्यान में रखना है। तो सबसे पहली चीज़, scanned copy of candidate recent photograph. तो आपके पास जो है स्कैंड फोटोग्राफ होना चाहिए, आपका रिसेंट फोटोग्राफ, जो फोटोग्राफ का जो साइज़ और कलर जो होगा, ठीक है। तो फोटोग्राफ जो है फुल जो है व्यू में जो है डायरेक्टली कैमरा को फेस करते हुए खींचा हुआ होना चाहिए और ये सौ के बी से अधिक का नहीं होना चाहिए। आपका फ़ोटोग्राफ जो है लेटेस्ट होना चाहिए और सौ के बी का ये होना चाहिए। और फ़ोटोग्राफ जो है ये जो है जे डॉट जे पी जे या जे पी ई जी के फॉर्मेट में ही सेव होना चाहिए और फाइल नेम दस करेक्टर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दस करेक्टर का क्या अर्थ है, जैसे मान लो आपने फ़ोटो खींचा है तो किसी का नाम जो है इसमें जो है श्याम है, तो श्याम में जो आपके करेक्टर बन रहे हैं वो है आपके पास छः या सात, तो मतलब छः सात चल पड़ेंगे, दस से ऊपर के आपके पास नहीं होने चाहिए। और इसके अलावा ये आपके पास जो है स्कैंड कॉपी होनी चाहिए। किस चीज़ की? Scanned copy of candidate signature. तो जो आपकी सिग्नेचर है, जो भी आप सिग्नेचर करते हैं उसकी स्कैंड कॉपी होनी चाहिए और इसका जो साइज़ भी है वो जो है सौ के बी से किलोबाइट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और साइन जो है सिग्नेचर जो है कैंडिडेट के ही होने चाहिए और किसी अन्य पर्सन के नहीं होने चाहिए। और जब एग्जामिनेशन होता है तो इन्विजिलेटर इस बात को जो है वेरीफाई करेगा कि ये आपके साइन हैं या नहीं। और जो है सिग्नेचर जो है ये भी आपके जो है जेपीजी या जेईपीजी फॉर्मेट में होने चाहिए। इसके अलावा जो कैंडिडेट जो है अपना फॉर्म एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में भर रहा है या wife wards of ex serviceman है या विडोज़ या वार्ड्स ऑफ डिफेंस पर्सोनल है, तो उनके पास जो है वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए कंसर्न कैटेगरी का। यदि आप एक्स सर्विसमैन कोटे से जा रहे हैं, वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन कोटे से जा रहे हैं, तो आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा जो है इशू किया गया हो, और ये भी पीडीएफ फॉर्मेट में सौ के बी का होना चाहिए आपके पास। और आपके पास एक ईमेल अकाउंट होना चाहिए जो आपका अपना हो। और इसके अलावा जो है मोबाइल नंबर्स, डिटेल्स और साथ ही जो है जो मैंडेटरी फील्ड है फ़ॉर्म, जब आप ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं, ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर रहे हैं, तो आपने इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो जो आपका फॉर्म है उसको कंप्लीट करने का प्रोसीजर क्या है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, सबसे पहले है आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जिसमें आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका पूरी क्वालिफिकेशन जो है एड्रेस, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पूछी गई होगी, एप्लीकेशन समरी पूछी गई होगी, पेमेंट ऑफ फीस और सबमिट जो है रेफरेंस नंबर और एप्लीकेशन ये आपसे पूछा जाएगा। और जब आप जो है इन्फॉर्मेशन जो है सबमिट बटन करेंगे तो आपको एक यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड के साथ दिया जाएगा। जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो ये जो है यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर आपने पासवर्ड के साथ अपने पास सेव कर लेना है, क्योंकि इसी से ही आपका जो है एडमिट कार्ड जनरेट होना है, बाकी पूरी इन्फॉर्मेशन जानी है। तो इसके बाद जब आपका ये रजिस्ट्रेशन नंबर जो है जनरेट हो जाता है तो उस उसके बाद आपने जो है अंडर ग्रेजुएट पर जाकर जो है click here to student login पर जाना है और उसके बाद जो है आपने बाकी की जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको जो है क्या करना है, वहाँ पर जाकर फिल करना है और अपलोड फोटो, साइन, सिग्नेचर और कंटिन्यूस एंड सेव पर आपने जाना है। और लास्ट जो स्टेप्स रहता है जब आप इन पर्सनल इंफॉर्मेशन को फिल करोगे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को फिल करोगे, डॉक्यूमेंट को अपलोड करोगे, तो लास्ट जो आपके पास स्टेज है वो है application for fee and payment, जिसका लिंक यहाँ से जनरेट होगा। आपको जो है पेमेंट करनी है ऑनलाइन, चाहे वो डेबिट कार्ड हो, क्रेडिट कार्ड हो, नेट बैंकिंग हो, पेटीएम हो, गूगल पे हो, यहाँ से आप फीस जो है जमा कर सकते हैं। और जो है फ़ीस जमा करना के बाद जो है आपको एक कंफर्मेशन आ जाएगा कि अब आपकी फ़ीस जो है हो गई है। तो जो इम्पोर्टेंट जो डायरेक्शन है जो कैंडिडेट को ध्यान रखनी होती है और इंस्ट्रक्शन जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी जब आप फॉर्म फिल कर रहे हो, name of course BEd, name of candidate, जिस तरह के से आपका नाम, जिस तरीके से आपका नाम जो है टेंथ में दिया गया है, टेंथ के सर्टिफिकेट में दिया गया है, वैसे ही आपने फिल करना है। फादर नेम भी टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग और मदर नेम भी टेंथ के सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग और examination centre for entrance test. तो ये आप अपनी सुविधा के अनुसार अपनी डिस्ट्रिक्ट में, जो मैं आ, आपको आगे बताऊंगा कि कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कहाँ-कहाँ जो है एग्जामिनेशन सेंटर है, और mobile number, address for correspondence आपने फिल करना है। और इसके अलावा जो है एंट्रेंस टेस्ट जो है कैसा आता है, जो एंट्रेंस टेस्ट है वो ऑब्जेक्टिव टाइप आता है, ठीक है। बीएड का जो एंट्रेंस टेस्ट है एमसीक्यूज़ होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, और जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है एंट्रेंस टेस्ट में वो जो है 35% होते हैं। 53 जो है मार्क्स आपको लेने होते हैं आउट ऑफ 150। और S C, S T, O B C जो फिजिकल जो हैंडीकैप्ड है उनको जो है 30% मार्क्स सिक्योर करने होते हैं, जो है 45 आउट ऑफ जो है 150। तो ये डिवीज़न रहता है कौन कौन पार्ट से आते हैं। जनरल अवेयरनेस मेनली एचपी और इंडिया से 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, कुल marks 30। Language and comprehension Hindi English जो है ये जो है 40 नंबर के पूछे जाते हैं। लॉजिकल रीजनिंग जिसमें मैथमेटिक्स आता है, न्यूमेरिकल एबिलिटीज़ आती है, ये जो है 20 नंबर की। Knowledge of national commission and committees education में ये 20 नंबर की, और Teaching APTITUDE आता है 40 नंबर का। तो कुल 150 नंबर का ये पेपर होता है जो इतने 5 कॉमन कंपोनेंट में डिवाइड होता है। तो आप इस तरीके से तैयारी कर लें। इसके अलावा जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं विभिन्न डिस्ट्रिक्ट में, जो मैं बात कर रहा था, जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करें तो जो है ऊना में जो है अम्ब में जो है सेंटर प्लेस किया गया है, बिलासपुर में एक सेंटर होगा, चंबा में, धर्मशाला में है, हमीरपुर, कांगड़ा, और इसके अलावा कुल्लू, मंडी, नाहन, पालमपुर, रामपुर जो है शिमला और सुंदरनगर, सोलन और ऊना। ये जो है 15 सेंटर है जहाँ पर बीएड जो है 2022 की जो प्रवेश परीक्षा है, एंट्रेंस टेस्ट है, वो कंडक्ट किया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट जो है कंसर्न डिस्ट्रिक्ट से हैं, अगर आप ऊना से हैं तो आप अम्ब अपनी जो है सेंटर फिल करें, अगर आप बिलासपुर से हैं तो बिलासपुर सिलेक्ट करें, अगर आप चंबा से हैं, अगर आप धर्मशाला में रहते हैं और धर्मशाला में ही पेपर देना चाहते हैं तो आप धर्मशाला सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मंडी से हैं लेकिन आप रह रहे हैं धर्मशाला तो आप धर्मशाला सेलेक्ट कर, कर सकते हैं। नियर बाई स्टेशन आप जो है चूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप अगर किसी दूसरी डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हैं तो आपको अपनी ही डिस्ट्रिक्ट में पेपर देना है। इसके अलावा जो कोर्स ऑफ स्टडी है, जो बीएड में आपको कोर्स पढ़ने होते हैं जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तो फर्स्ट सेमेस्टर से फोर्थ सेमेस्टर तक, तो ये बीएड फर्स्ट सेमेस्टर में आपको 4 थ्योरी के पेपर पास करने होते हैं, सॉरी 5 थ्योरी के पेपर आपको पास करने होते हैं, जिनमें कुछ इस तरीके से हैं, चाइल्डहुड एंड डेवलपमेंट ईयर्स है, कॉन्टेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन है, और सेकंड ईयर में जो आपको पेपर पास करने होते हैं वो है 3 पेपर सेकंड सेमेस्टर में, जो सेकंड सेमेस्टर है बीएड का, paper 6, 7, 8 learning and जो है आपके पास टीचिंग। और इसके अलावा जो आपके पास थर्ड जो है सेमेस्टर में आपके पास जो सब्जेक्ट रहते हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। टीचिंग ऑफ जो है, अगर कोई आर्ट्स का बच्चा है तो वो सिलेक्ट कर सकता है, अगर उसने एक टीचिंग ऑफ सोशल साइंसेज होगा, दूसरा उसके पास जो है टीचिंग ऑफ हिंदी और जो है इंग्लिश संस्कृत में से कोई एक ले सकता है। और साइंस के बच्चे जो है टीचिंग ऑफ जो है life sciences, physical sciences, mathematics में से ऑप्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है school of Indian practice teaching होती है, total marks in third semester, और ये कुछ जो है पेपर जो है जो पास करने होते हैं ड्यूरिंग बीएड।
अब बात करते हैं जो government college of teacher education Dharamshala है और इसको जो है रिकॉग्निशन मिली है एन सी टी ई से, national council of teacher education, और एफिलिएशन जो है एच पी यूनिवर्सिटी से परमानेंट जो है रिकॉग्निशन मिली है। यहाँ पर जो नंबर ऑफ़ सीट्स है वो कितनी है और फीस का क्या क्राइटेरिया रहता है, इसके बारे में बात करते हैं। तो जो Himachal Pradesh H P U department of education और government college teacher education Dharamshala में <coughs> सॉरी जिन विद्यार्थियों का सिलेक्शन होता है तो उनकी जो है पर सेमेस्टर जो फीस का प्रावधान है वो कुछ इस तरीके से हैं। इनको जो है टोटल जो फीस है जो पर सेमेस्टर देनी होती है वो है जो है कुल जो एनुअल फ़ी इनको देनी होती है वो है बॉयज़ के लिए है ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास और एनुअल फ़ी फॉर गर्ल्स है दस हज़ार एक सौ पचास और annual fee for I R D P B P L जो जो विद्यार्थी है इनको जो है ग्यारह हज़ार एक सौ, अर्थात एनुअल मीन्स एक साल के लिए। अगर ग्यारह तीन सौ पचास की बात करूँ कि दो साल की बी एड है तो आप ये मान के चलो कि बाईस हज़ार जो यहाँ पर आंकड़े शो कर रहे हैं, ठीक है, बाईस हज़ार, ये जो है बीस हज़ार और ये जो है बाईस हज़ार, तो कम से कम मतलब पच्चीस तीस हज़ार में आपकी जो है बी एड जो है अगर आपकी सिलेक्शन मेरिट बेस पर ही H P U Himachal Pradesh university में होती है और जो है G C T E government college of teacher education जो है धर्मशाला में होती है, तो आपको जो है इतने में आपकी बी एड हो जाएगी। और इसके अलावा इसके अलावा जो प्राइवेट कॉलेजेस से करते हैं जिनका सिलेक्शन जो है एच पी यू में नहीं हुआ या government college of teacher education में नहीं हुआ, लेकिन वो अपने नियर बाई कॉलेज में उनके मार्क्स अच्छे थे, तो जो उनके नियर बाई कॉलेजेस है, एफिलिएटेड कॉलेज है बी एड की, वहाँ पर उनका सिलेक्शन हो गया है। किसके थ्रू? काउंसलिंग के थ्रू। एच पी यू में उन्होंने आवेदन किया था नियर बाई कॉलेज के लिए, तो उसको कहते हैं गवर्नमेंट जो है सीट पर जो है उनका सिलेक्शन हो गया है। तो उनके लिए जो फीस रहेगा, जिनका जो है काउंसलिंग के थ्रू, एच पी यू काउंसलिंग के थ्रू जो है प्राइवेट कॉलेजेस में सिलेक्शन होता है, उनके लिए जो फ़ीस का क्राइटेरिया है, उनके लिए जो फ़ीस है वो लगभग जो है दो सालों की जो फ़ीस उनको पड़ेगी वो जो है यहाँ पर जो है अठानवे हज़ार दस है, अर्थात जो है ये कुल जो टोटल उनको पड़ेगा ये एक लाख दस हज़ार के आसपास केवल उनको फ़ीस ही पे करनी है। एक लाख दस हज़ार के आसपास जो है, एक लाख दस हज़ार के आसपास की जो है उनको फ़ीस फ़ीस ही पे करनी पड़ेगी, जिनका सिलेक्शन जो है काउंसलिंग के थ्रू होता है, एच पी यू के थ्रू, और जो है यहाँ पर जो है उनका सिलेक्शन होता है। अब एक सीट होती है मैनेजमेंट कोटा के थ्रू, मैनेजमेंट कोटा जिसको कहते हैं मैनेजमेंट कोटा। तो मैनेजमेंट कोटे के अंतर्गत क्या होता है कि अगर आपने एच पी यू का एंट्रेंस टेस्ट दिया है लेकिन आपकी किसी प्राइवेट कॉलेज में जो निर्धारित सीटें हैं, ठीक है, वो खाली रह गई है, लेकिन वहाँ पर जो है मैनेजमेंट कोटे की सीटें बची हुई है, काउंसलिंग के थ्रू सिलेक्शन हो गया है। तो मैनेजमेंट कोटे में फ़ीस का फ़र्क रहता है, जो आपका HPU के थ्रू काउंसलिंग के थ्रू अगर आप प्राइवेट कॉलेज में आ रहे हैं, जो फ़ीस आपकी एक लाख दस हज़ार लग रही थी, ठीक है, वही फ़ीस अब जो है एक लाख पचास हज़ार के आसपास हो जाएगी। तो तीस चालीस हज़ार का फ़र्क रहता है मैनेजमेंट कोटे की सीट में। तो इसलिए हमेशा आप ध्यान रखें जब आपके मार्क्स अच्छे हों तो अगर आपका HPU या government college of teacher education Dharamshala में अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो आप जो है HPU की काउंसलिंग के थ्रू ही किसी प्राइवेट कॉलेज में जाएं, इससे आपकी फ़ीस कम पड़ेगी आपको, तो आप जो है अपने पैसे थोड़ी जो है सेव कर सकते हैं। ये है कॉलेजेस की लिस्ट डिफरेंट जो है डिस्ट्रिक्ट में को, कॉलेज कोड के साथ। सबसे पहले है हमारे पास department of education Himachal Pradesh university, जहां पर सौ सीट्स है जो मैंने आपको बताई थी, जिनमें जो है आर्ट्स की जो है पाँच सीट्स है, कॉमर्स की दस है, पच्चीस जो है मेडिकल की है और पचास नॉन मेडिकल की है। और government college of teacher education Dharamshala, यहाँ पर जो है दो सौ पचास जो है सीट्स है आपके पास। तो यहाँ पर जो फीस स्ट्रक्चर है वो बहुत लेस है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप बहुत कम जो है पैसों के साथ बीएड कर सकते हैं, क्योंकि ये सब्सिडाइज सीट्स है। और इसके अलावा सेल्फ फाइनेंसिंग जो प्राइवेट कॉलेज है, यहाँ पर दो तरीके की सीट्स होती है जिनका मैं आपको जिक्र कर चुका हूँ। एक काउंसलिंग के थ्रू आते हैं जिनकी फ़ीस जो है एक लाख दस हज़ार के आसपास जो है रहती है। दूसरे आते हैं जो है मैनेजमेंट कोटा के थ्रू जिनकी जो है एक पचास के आसपास की फ़ीस रहती है। तो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में ये जो है सेंट ये कॉलेज है जहाँ से आप बीएड कर सकते हैं। ये भी जो है काउंसलिंग के थ्रू ही भरे जाएंगे, मेरिट बेस पर, जिसके नंबर जो है मेरिट में ऊपर होंगे सबसे पहले उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। Gurukul Bharati college of education है बिलासपुर में, शिवा कॉलेज जो है एजुकेशन नियर जो है डीएवी कॉलेज घुमारवीं। डिस्ट्रिक्ट चंबा में भी जो है बहुत सारे सेंटर्स है आपके पास, चंबा जो है मिलेनियम है। डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में आपके पास बहुत सारे सेंटर हैं, ये हमीरपुर में आपके पास सारे के सारे जो है बीएड कॉलेजेस है। डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में आपके पास A one college of education, Raja का बाग है। इसके अलावा अवस्थी मेमोरियल कॉलेज है कांगड़ा में, दीनदयाल महेश द्रोणाचार्य कॉलेज है, ज्ञान ज्योति है, जनकराज महाजन कांता है, K L V D A V college for girls Palampur है, क्षत्रिय बीएड कॉलेज जो है मिनर्वा कॉलेज ऑफ एजुकेशन है, आरसी कॉलेज है, श्रम या वैष्णो कॉलेज ऑफ एजुकेशन है। डिस्ट्रिक्ट किन्नौर, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में आपके पास दो सेंटर है, कुल्लू कॉलेज ऑफ एजुकेशन और जो है रामेश्वरी टीचर ऑफ। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट मंडी में अभिलाषी कॉलेज, भारद्वाज जो है शिक्षण संस्थान और बहुत सारे सेंटर्स हैं आप जो है जहाँ से बीएड कर सकते हैं। Thank you everyone.